हेलो दोस्तों स्वागत है आपका बायोवेदिक्स में और आप जानते हैं कि आपको यहां मिलती हैं बायोजी और आयरवेदिक वीडियोज हर रोज सुभा नौ बजे तो दोस्तों इसी सीरीज में आज एक नया टॉपिक लेकिया हैं जिसमें हम बात करेंगे कि डायवेटेज क्या है और इसके टाइप क्या है और इस वीडियो से आप यह भी जानेंगे कि आपको कौन सी टाइप की डायवेटेज है कौन से प्रकार की डायवेटेज तो दोस्तों शुरू करते हैं आज के वीडियो तो दोस्तों जहां तक टायवेटेज की बात करें तो डायवेटेज जो है वो अपने आप में बीमारियों का समूँ है यानि group of metabolic disease है जिसमें होता क्या है कि हमारे blood में जो glucose level है वो या तो ज्यादा हो जाता है या कम हो जाता है यानि blood glucose level कम या ज्यादा होने से जो दिक्कते होती हैं वो diabetes की दिक्कते हैं यहां condition आप देख रहे हैं जैसे कि अगर हम बात करें blood में glucose की तो अगर blood में glucose कम है तो hypoglycemia कहते हैं उसे और अगर ज्यादा है तो उसे hyperglycemia कहते हैं तो दोस्तो hypoglycemia के जो symptom है वो नीद आना पसीना आना ज्यादा पीलापन पढ़ जाना तवचा में फिर coordination में कमी आना फिर irritability और ज्यादा भूक लगना है जबकि hyperglycemia के जो symptom है उसमें मुह सूख जाता है प्यास ज्यादा लगती है धुंदला दिखाई देना शुरू जाता है कमजोर भी आ जाती है सर में दर्द रहता है लगतार और फिर frequent urination यानि ज्यादा urine पास होता है फिर बात करें diabetes के टाइप की तो diabetes जो है बेसिकली दो टाइप की होती है दोस्तों एक होती है diabetes mellitus और दूसरी होती है diabetes insipidus इसमें जो diabetes mellitus है वो तीन टाइप की है type 1, type 2 और gestational diabetes जबक लेकिन इसमें जो diabetes mellitus है वो most common disease है जो insulin की वज़े से होती है और metabolism को fail करा देती है और जो insipidus है वो कभी-कबार पाए जाने वाली disease है जो pituitary hormone की वज़े से होती है और इसमें frequent urination होता है जान लेते हैं diabetes mellitus और insipidus के difference के बारे में में तोर पर diabetes mellitus जो है group of metabolic disease है दोस्तों जिसमें blood sugar level बढ़ता है जबकि insipidus में प्यास बढ़ती है और urination यानि पिशाब भी ज़्यादा आता है फिर अगला difference देखें कि ये जो mellitus है नॉर्मल होता है insulin hormone की वज़े से जिसमें metabolic disorders हो जाते हैं जबकि insipidus में जो दिक्कत है वो pituitary hormone की है vasoprocin और ये कहीं ना कहीं kidney के function को regulate करता है फिर mellitus में urine जो है उसमें glucose पाया जाता है जबकि insipidus में urine में glucose नहीं पाया जाता है ये इसकी खास पहचान है में पहचान है फिर आगे बात करते हैं diabetes mellitus के दो main type की type 1 और type 2 इसमें सबसे पहले बात करेंगे diabetes type 1 disease के बारे में और इसमें मैं आपको बता हूँ कि इसमें सबसे पहले तो insulin production बंद हो जाता है और फिर जो हमारी body है वो glucose को absorb नहीं कर पाती जिसकी वज़े से blood में glucose इकठा हो जाता है और इस condition को ही दोस्तो high blood glucose level कहते है इस case म body को बाहर से insulin बाहर से injection के दवारा देना पड़ता है क्योंकि blood में insulin है तो लेकिन हमारी body उसको absorb नहीं कर पारी फिर बात करें diabetes type 2 की तो इसमें हमारी body में insulin बनता तो है लेकिन हमारी body उसको use नहीं कर पाती absorb नहीं कर पाती और इससे भी blood glucose level बढ़ जाता है तो दोनों ही परि body की जो cells हैं वो insulin को absorb करने में सक्षम नहीं है तो एक में तो insulin बन नहीं रहा है और दूसरे में बन रहा है तो body उसको absorb में कर पा रहे हैं तो दोस्तों इससे यह पता चलता है आपको कि insulin ही वो hormone है जो blood में glucose level को control करता है फिर बात कर लेते हैं दोस्तों criteria कि type 1 disease का criteria यह है कि यह यंग age में भी हो सकता है नॉर्मल BMI के होते वे भी हो सकता है जरूरी नहीं है कि आप मोटे हो फैमली में कोई history हो इस disease की ऐसा भी जरूरी नहीं है फिर short duration के symptoms आते हैं इसमें और इसमें life threatening condition भी आ जाती है जिसे diabetic coma कहते हैं और इसके treatment के लिए insulin जरूरी होता है फिर type 2 disease का criteria यह है कि यह generally middle age या बड़ी age में ही होता है और इसमें जो patient होते हैं जनरली मोटे हो जाते हैं मोटापी के शिकार लोगों को ही होती है type 2 disease history होती है सामाने तोर पर और इसमें जो symptoms हैं लंबे समय तक आते हैं diabetic coma वाली condition नहीं आती जनरली life threatening condition सामाने तोर पर नहीं आती और इसमें insulin भी जरूरी नहीं है treatment के लिए फिर type 2 disease ऐसी महिलाओं में भी हो जाती है जिनमें gestational diabetes की शिकायत रही हो यानि previous diabetes in pregnancy की history रही हो तो दोस्तों वीडियो देखने के लिए धन्यवाद और अगर आपको हमारे द्वारा दी गई information पसंद आई हो तो प्लीज इसे like और शेयर जरूर कीजीगा और हमारे चैनल को subscribe भी कीजीगा जिसका नाम है बायोवेदिक्स थैंक्यू वेरी मच